साइंस बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं फ्रेंड्स, और साइंस की भी बायोलॉजी सेक्शन से बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो मैं पहले इसे ही कवर करूंगी। इसी बायोलॉजी सेक्शन के हम सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को यहाँ पर देखेंगे। फ्रेंड्स बायोलॉजी सेक्शन में भी जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है मानव शरीर, जिसे इंग्लिश में हम कहते हैं ह्यूमन बॉडी, दो से चार क्वेश्चन फ्रेंड्स होते हैं जो इस टॉपिक से पूछे ही जाते हैं। फ्रेंड्स चाहे वो ग्रंथि से हो, चाहे किसी भी अंग से पूछे गए हों, चाहे किसी भी हड्डी किसी भी बोन से पूछे गए हों, चाहे किसी हार्मोन से पूछे गए हों, फ्रेंड्स यहाँ से दो से चार क्वेश्चन पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी है फ्रेंड्स ये अस्सी टू नब्बे परसेंट होती है। फ्रेंड्स मैं उन सभी क्वेश्चन को यहाँ कवर करूंगी जो कि प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स में पूछे गए हैं और आगे आने की इनकी जो प्रोबेबिलिटी है यानी संभावना है ये भी बहुत ज़्यादा है। फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ। तो फ्रेंड्स चलिए, मैं वैशाली लोधी और स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Free Education पर। फ्रेंड्स चलिए बढ़ते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन की ओर, और, और यहाँ पर पहला हमारा क्वेश्चन है मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है। तो फ्रेंड्स मनुष्य का जो वैज्ञानिक नाम होता है ये होता है होमोसेपियंस। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा होमोसेपियंस। फ्रेंड्स मैं आगे आने वाली वीडियो में इसका बहुत अच्छे से ध्यान रखूंगी कि मैं जितना भी मैटर है मैं इसको इंग्लिश में भी कवर करूं, ताकि इंग्लिश मीडियम वाले जो स्टूडेंट हैं उनको कोई भी दिक्कत ना हो। चलिए फ्रेंड्स अब मैं बात कर लेती हूँ हमारे क्वेश्चन की, और मनुष्य का जो वैज्ञानिक नाम होता है ये होता है होमोसेपियंस। फ्रेंड्स किसी भी क्वेश्चन का आंसर आपको अगर पहले से पता है आप उसी समय वीडियो को पॉज करेंगे और कमेंट सेक्शन में अपना आंसर जरूर कमेंट करेंगे। फ्रेंड्स और अगर वैज्ञानिक नाम इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो मैं आपको यहाँ पर कुछ इतने इंपॉर्टेंट वैज्ञानिक नाम प्रोवाइड करा रही हूँ, इससे बाहर मैं गारंटी दे सकती हूँ कि क्वेश्चन कहीं नहीं जाएगा। तो फ्रेंड्स जितने भी ये इंपॉर्टेंट वैज्ञानिक नाम है आप इनको नोटबुक में नोट डाउन कर सकते हैं, चाहे तो आप वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और, और यहाँ पर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है तंत्रिका तंत्र का कौन सा हिस्सा आंतरिक अंगों की गतिविधियों को नियंत्रित करता है। तो फ्रेंड्स तंत्रिका तंत्र का ऐसा कौन सा हिस्सा है जो कि हमारे आंतरिक अंगों की गतिविधियों को नियंत्रित करता है? तो फ्रेंड्स ये होता है मेड्यूला ओब्लंगाटा, जिसे हम हिंदी में कहते हैं मेरू मज्जा। और फ्रेंड्स बात हुई है आंतरिक अंगों की, तो हमारे आंतरिक अंग कौन से होते हैं? तो फ्रेंड्स ऐसे अंग जिसे हम फिजिकली स्पर्श यानी कि टच नहीं कर सकते हैं, ये हमारे आंतरिक अंग होते हैं, जैसे हृदय, फेफड़े, आमाशय। फ्रेंड्स ये हमारे कैसे अंग हैं? ये हमारे आंतरिक अंग हैं, इनको हम टच नहीं कर सकते हैं। और फ्रेंड्स इनके जो नियंत्रण, इनकी जो गतिविधियों का नियंत्रण है ये किसके द्वारा होता है फ्रेंड्स? तो ये मेडुला ओब्लंगाटा के द्वारा होता है। चलिए फ्रेंड्स मैं आपको पिक्चर से यहाँ पर एक्सप्लेन कर देती हूँ, एक इमेज से यहाँ पर एक्सप्लेन कर देती हूँ कि मेडुला ओब्लंगाटा है एक्चुअली में इसकी जो स्थिति है ये कहाँ पर होती है।
तो फ्रेंड्स जो मेड्यूला ओब्लंगाटा है ये हमारे पश्चिम मस्तिष्क में होता है। और फ्रेंड्स पश्चिम मस्तिष्क जो होता है इसमें भी कहाँ पर होता है? तो फ्रेंड्स ये पीछे की ओर ये स्थित होता है और ये आगे जाकर ये मेरु रज्जु से जुड़ा होता है और इसका नाम क्या होता है? मेरु मज्जा होता है। और इसे हम क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स इसको हम कहते हैं मेरु मज्जा, ये मेड्यूला ओब्लंगाटा। चलिए फ्रेंड्स अब यहाँ आपको कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ। तो फ्रेंड्स एडिशनल इन्फॉर्मेशन है हमारी। फ्रेंड्स जो तंत्रिका तंत्र है इसको कार्यों के आधार पर कितने भागों में विभाजित किया जाता है? तो फ्रेंड्स इसे दो भागों में विभाजित किया जाता है। पहला होता है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम। और फ्रेंड्स इसमें हम मुख्यतः मस्तिष्क, मेरु मज्जा तथा जो तंत्रिकाएं होती हैं ये आती हैं। फ्रेंड्स सेकेंड होता है स्वायत्त तंत्रिका तंत्र। और फ्रेंड्स इसमें हम जो स्वतः संचालित होने वाले अंग होते हैं जैसे कि हृदय, फेफड़े और फ्रेंड्स पाचन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, ये जितने इन इनको इनसे जुड़ी हुई जितनी तंत्रिकाएं होती हैं इनका अध्ययन करते हैं हम स्वायत्त तंत्रिका तंत्र में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि कहाँ होती है? तो फ्रेंड्स शरीर की जो सर्वाधिक प्रबल अस्थि होती है ये स्थित होती है जबड़े में। तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा जबड़े में। फ्रेंड्स मैं आपको डायग्राम की सहायता से बता देती हूँ कि ये कहाँ स्थित होती है। तो फ्रेंड्स ये जबड़े में स्थित होती है, आप देख सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर जबड़े की भी बात करूँ तो जबड़े के दो हिस्से होते हैं, एक ऊपरी हिस्सा होता है ये और एक ये निचला हिस्सा होता है। फ्रेंड्स जो ऊपरी हिस्सा होता है, ये जो ऊपरी हिस्सा आप देख पा रहे हैं, तो इस ऊपरी हिस्से को हम कहते हैं मैंडिबल। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? सॉरी मैक्सिला कहते हैं इसको। और फ्रेंड्स जो निचला हिस्सा होता है इसको कहते हैं मैंडिबल। तो फ्रेंड्स जो निचला हिस्सा होता है मैंडिबल, ये ही मनुष्य की सर्वाधिक मजबूत हड्डी होती है। और फ्रेंड्स यहाँ पर अगर मैं बात करती हूँ इसकी मैंडिबल की, तो ये मनुष्य खोपड़ी की एकमात्र चलित हड्डी होती है। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, आप स्टार लगा लीजिए या I am P करके नोट लिख लीजिए कि मनुष्य शरीर यानी मनुष्य खोपड़ी की एकमात्र चलित हड्डी जो होती है ये कौन सी होती है? तो मनुष्य खोपड़ी की एकमात्र चलित हड्डी जो होती है ये होती है मैंडिबल, याद रखिएगा आप। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मानव शरीर के किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? तो फ्रेंड्स मानव शरीर का ऐसा कौन सा अंग है जिसकी हड्डी सबसे लंबी होती है? तो फ्रेंड्स जो जांघ की हड्डी होती है इसका नाम होता है फीमर। ये मनुष्य शरीर की सबसे लंबी हड्डी होती है। और फ्रेंड्स अगर मैं बात करूँ फीमर की तो ये कहाँ पर स्थित होती है? जांघ यानी कि थाई में स्थित होती है। कहाँ पर फ्रेंड्स? थाई में ये स्थित होती है। और फ्रेंड्स अगर इसकी मैं लंबाई की बात करूं तो एक वयस्क मनुष्य में इसकी जो लंबाई है ये अड़तालीस सेंटीमीटर होती है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और फ्रेंड्स आप यहाँ पर डायग्राम में देख सकते हैं कि ये है कौन सी हमारी फीमर बोन है।
और फ्रेंड्स यहाँ कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपके लिए, नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन है एग्जाम में कई बार पूछा जाता है और आगे आने की इसकी जो प्रोबेबिलिटी है ये भी बहुत ज़्यादा है, तो इसमें आप स्टार लगा लीजिए। नवजात शिशुओं में हड्डियों की जो संख्या है ये कितनी होती है? तो ये तीन सौ होती है। और फ्रेंड्स यहाँ मैं आपको बता देती हूँ, एक वयस्क मनुष्य में हड्डियों की संख्या है ये दो सौ छह होती है। और फ्रेंड्स आपके दिमाग में क्वेश्चन आया होगा कि ये तीन सौ से दो सौ छह कैसे हो जाती है? तो फ्रेंड्स जब नवजात शिशु होते हैं इनमें हड्डियों की संख्या तीन सौ होती है और जैसे जैसे हम बढ़ते चले जाते हैं तो हमारी जो कुछ बोन्स हैं ये आपस में जुड़ जाती हैं और वयस्क होते हैं होते ही ये हमारे शरीर में कितनी बचती हैं, दो सौ छह बचती हैं। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और, और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व कौन से हैं? तो फ्रेंड्स दांतों और हड्डियों में पाए जाने वाले जो तत्व हैं ये कैल्शियम और फास्फोरस होते हैं। कौन से? कैल्शियम और फास्फोरस, यहाँ हमारा आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपके लिए, परमाणु क्रमांक इनका पूछा जाता है क्या होता है? तो फ्रेंड्स कैल्शियम का जो परमाणु क्रमांक है ये बीस होता है और फ्रेंड्स इसका जो प्रतीक है ये सी ए होता है, हम इसे कैल्शियम को सी ए से डिनोट करते हैं। और फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं फास्फोरस की तो इसका जो परमाणु क्रमांक होता है ये कितना होता है, पंद्रह, और इसका जो प्रतीक होता है तो ये पी होता है, हम पी से प्रदर्शित करते हैं फास्फोरस के लिए। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वृद्धावस्था में मनुष्य की हड्डियां क्यों कमजोर हो जाती हैं? तो फ्रेंड्स वृद्धावस्था में मनुष्य की जो हड्डियां हैं ये कैल्शियम की कमी के कारण कमजोर हो जाती हैं। और फ्रेंड्स वृद्धावस्था में कैल्शियम की कमी से होने वाला जो रोग है इसको हम क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स इस रोग के लिए हम बोलते हैं ऑस्टियोपोरोसिस। क्या बोलते हैं फ्रेंड्स? ऑस्टियोपोरोसिस। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि ऑस्टियोपोरोसिस जो बीमारी है ये किन में होती है? तो फ्रेंड्स वयस्क से वृद्धावस्था में ये होती है। और फ्रेंड्स इसको इस पूछा जाता है ऑस्टियोपोरोसिस जो बीमारी है ये किस कारण से होती है? तो फ्रेंड्स ये कैल्शियम की कमी के कारण होती है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो फ्रेंड्स मनुष्य के पूरे जीवन काल में बीस दांत ऐसे होते हैं जो दो बार उगते हैं। कौन से होते हैं फ्रेंड्स? बीस दांत। और फ्रेंड्स अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि मनुष्य के जो दांत होते हैं ये कितने प्रकार के होते हैं, तो फ्रेंड्स चार प्रकार के होते हैं। मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ मनुष्य के दांत कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के। पहले होते हैं कृतंक, दूसरे होते हैं रदनक, तीसरे होते हैं अग्रचवर्णक और फ्रेंड्स चौथा प्रकार जो होता है ये होता है चवर्णक। और फ्रेंड्स अगर मैं इनकी संख्या बता दूं तो एक जबड़े में फ्रेंड्स दो कृतंक होते हैं और फ्रेंड्स चार दांत होते हैं ये होते हैं रदनक, और फ्रेंड्स चार दांत होते हैं ये अग्रचवर्णक होते हैं। तो फ्रेंड्स इस प्रकार चार और चार आठ और दो हो गए कितने, दस। तो फ्रेंड्स दस दो दांत होते हैं एक जबड़े में और दोनों जबड़ों में अगर मैं बात करूं तो ये हो जाएंगे बीस। तो फ्रेंड्स जो बीस दांत होते हैं ये मनुष्य के जीवन काल में दो बार विकसित होते हैं। और फ्रेंड्स जो लास्ट वाले होते हैं चौथे जो चवर्णक दांत होते हैं इनकी जो संख्या होती है फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स इनकी संख्या होती है बारह। और फ्रेंड्स ये दांत ऐसे होते हैं जो मनुष्य के जीवन काल में एक बार ही उगते हैं। और अगर मैं वयस्क मनुष्य में बात करूं तो वयस्क मनुष्य में इस प्रकार कितने हो गए, बीस और बारह कितने हो गए फ्रेंड्स, बत्तीस। तो बत्तीस दांत होते हैं, ये वयस्क मनुष्य में पाए जाते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मानव शरीर में कितना सोना यानी गोल्ड पाया जाता है? तो फ्रेंड्स हमारे शरीर में भी सोना पाया जाता है और इसकी जो मात्रा होती है तो फ्रेंड्स ये कितनी होती है, जीरो पॉइंट टू मिलीग्राम होती है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और फ्रेंड्स नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है? तो फ्रेंड्स मनुष्य शरीर में हृदय को एक बार धड़कने के लिए ज़ीरो पॉइंट एट सेकेंड का समय लगता है। फ्रेंड्स अब यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ, ये हृदय की संरचना आप देख पा रहे होंगे। और फ्रेंड्स इसमें पूछा जाता है कि मनुष्य हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं, तो फ्रेंड्स चार कोष्ठ होते हैं, आप देख सकते हैं, बायां आलिंद, दायां आलिंद, दायां निलय और फ्रेंड्स बायां निलय। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मनुष्य का हृदय यानी ह्यूमन हार्ट जो होता है, मनुष्य का हृदय होता है, तो फ्रेंड्स मनुष्य का जो हृदय होता है ये कितने कोष्ठीय होता है? तो फ्रेंड्स चार कोष्ठीय होता है, मैंने अभी आपको बताया था, बायां आलिंद, दायां आलिंद, दायां निलय और बायां निलय। एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपके लिए, मनुष्य के हृदय का जो भार होता है ये लगभग कितना होता है? तो फ्रेंड्स तीन सौ ग्राम होता है। और फ्रेंड्स मनुष्य हृदय जो है एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? तो फ्रेंड्स बहत्तर बार धड़कता है। फ्रेंड्स ये दोनों क्वेश्चन ही एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं, आप स्टार पॉइंट लगा लीजिए और इन्हें नोट करके अपनी नोटबुक में इन्हें नोट डाउन कर लीजिए। फ्रेंड्स मैं जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपके लिए यहाँ प्रोवाइड कर रही हूँ फ्रेंड्स, ये ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन की संख्या है जिसे मैंने कम करके यहाँ पर नोट नोट पॉइंट बना दिए हैं। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? तो इसका आंसर मैं आपको नोट पॉइंट में दे चुकी हूँ। तो ये कितनी बार धड़कता है? तो फ्रेंड्स धड़कता है बहत्तर बार। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ब्लड बैंक कहलाता है। तो फ्रेंड्स ब्लड बैंक किसे कहते हैं? तो फ्रेंड्स ब्लड बैंक कहा जाता है प्लीहा के लिए, जिसे इंग्लिश में हम कहते हैं स्प्लीन। और फ्रेंड्स इसका एक और नाम होता है जिसे हम कहते हैं तिल्ली। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? तिल्ली। और एग्जाम में ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, आर एच फैक्टर जो है इसके खोजकर्ता कौन थे? तो फ्रेंड्स आर एच फैक्टर के खोजकर्ता थे ये थे लैंडस्टीनर एवं वियनर। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। फ्रेंड्स मैंने जितने भी यहाँ पर क्वेश्चन लिए हैं ये प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स में बार बार पूछे गए हैं और आगे आने की जो इनकी प्रोबेबिलिटी है ये भी बहुत ज़्यादा है। तो चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा होती है। तो फ्रेंड्स मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा कितनी होती है?
तो फ्रेंड्स ये होती है पाँच से छः लीटर। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मनुष्य यानी ह्यूमन की सर्वदाता जो रक्त समूह होता है तो फ्रेंड्स ये कौन सा होता है? तो फ्रेंड्स सर्वदाता रक्त समूह होता है ये ओ होता है। और फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं कि ओ सर्वदाता रक्त समूह क्यों होता है तो फ्रेंड्स इसका मैं आपको यहाँ पर रीज़न दे देती हूँ। जो ओ रक्त समूह होता है इसमें एंटीजन नहीं होता है, किसी भी प्रकार का एंटीजन नहीं पाया जाता है, इसीलिए यह सर्वदाता कहलाता है। फ्रेंड्स इससे पहले मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ कि जो रक्त समूह होते हैं तो मनुष्य में कितने रक्त समूह पाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स मनुष्य में चार रक्त समूह पाए जाते हैं, ए, बी, तीसरा होता है ओ, चौथा होता है फ्रेंड्स ए बी। ये चार रक्त समूह होते हैं ये मनुष्य में पाए जाते हैं और इनमें से जो ओ होता है ये सर्वदाता होता है। और नेक्स्ट हमारा जैसे कि क्वेश्चन है कि मनुष्य की सर्वग्राही जो रक्त समूह होता है यानी यूनिवर्सल रिसेप्टर होता है ये कौन सा होता है? तो फ्रेंड्स ये ए बी होता है। फ्रेंड्स जो ए बी रक्त समूह है ये सबसे रक्त ले सकता है लेकिन ये किसी को रक्त दे नहीं सकता है, इसीलिए इसे क्या कहा जाता है? सर्वग्राही रक्त समूह कहा जाता है। और फ्रेंड्स इसका भी मैं आपको रीज़न दूंगी कि ये ए बी जो है ये सर्वग्राही रक्त समूह क्यों होता है, यूनिवर्सल रिसेप्टर क्यों होता है। तो फ्रेंड्स इसमें किसी भी प्रकार की एंटीबॉडी नहीं पाई जाती है, इसीलिए यह सर्वग्राही कहलाता है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मानव शरीर में ऊतकों का निर्माण होता है। तो फ्रेंड्स मानव शरीर में ऊतकों का जो निर्माण है ये कहाँ पर होता है? तो फ्रेंड्स ये कैसे होता है? ये प्रोटीन से होता है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है भोजन का पाचन प्रारंभ होता है। तो फ्रेंड्स जो भोजन का पाचन है ये कहाँ शुरू होता है? तो फ्रेंड्स ये मुख से शुरू होता है। और फ्रेंड्स अगर मैं बात करूँ भोजन के पाचन की जो संपूर्ण प्रक्रिया है ये कहाँ होती है? तो फ्रेंड्स ये हमारी आहार नाल में होती है। और फ्रेंड्स आप बात करेंगे आहार नाल की तो मैं यहाँ आपको एक डायग्राम की सहायता से समझा देती हूँ कि जो आहार नाल होती है तो फ्रेंड्स ये हमारे मुख गुहा से लेकर जो गुदा द्वार तक है, यानी भोजन हम जब ग्रहण करते हैं और भोजन जितने समय हमारे शरीर में रहता है ये जो पूरी प्रक्रिया होती है ये हमारी आहार नाल में होती है। और फ्रेंड्स अगर मैं बात करूँ तो भोजन जो है ये हम मुख भोजन का पाचन मुख से शुरू होता है, मुख से भोजन को ग्रहण करते हैं और यहाँ से ही इसका पाचन शुरू हो जाता है। इसके बाद भोजन जो है ये ग्रसनी, ग्रसिका और इसके बाद फ्रेंड्स आमाशय में जाता है। फ्रेंड्स अगर आप बात करेंगे यकृत और पित्ताशय की तो फ्रेंड्स जो यकृत, पित्ताशय और अग्नाशय होती हैं फ्रेंड्स ये हमारी सहायक पाचक ग्रंथियाँ होती हैं। ये तीनों ही हमारी सहायक पाचक ग्रंथियाँ होती हैं जो हमारे भोजन के पाचन में सहायता करती हैं। और फ्रेंड्स ये भोजन के पाचन में कैसे सहायता करती हैं? तो फ्रेंड्स ये एंजाइम को स्रावित करती हैं जो कि हमारे भोजन के पाचन की जो क्रिया है इसमें मददगार साबित होते हैं। और फ्रेंड्स जो भोजन है आमाशय के बाद ये छोटी आंत में, फिर उसके बाद ये बड़ी आंत में और फ्रेंड्स इसके बाद ये एनस द्वारा जो अपशिष्ट पदार्थ होता है ये बाहर कर दिया जाता है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मैं आशा करती हूँ कि जो पाचन की जो क्रिया है ये आपको समझ आ गई होगी। अब नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मनुष्य का मस्तिष्क का वजन कितना होता है? तो फ्रेंड्स जो ह्यूमन ब्रेन होता है इसका जो वेट होता है, वजन होता है, ये कितना होता है?
तो ये साढ़े तेरह सौ ग्राम होता है। कितना होता है? तेरह सौ पचास ग्राम होता है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और यहाँ पर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है? तो फ्रेंड्स मनुष्य के शरीर की जो सबसे बड़ी कोशिका होती है ये तंत्रिका तंत्र होती है, या इसे हम क्या कहते हैं, तंत्रिका कोशिका भी कह सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? तो फ्रेंड्स मनुष्य शरीर का जो सबसे बड़ा अंग होता है ये हमारी त्वचा यानी स्किन होती है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वृद्धि यानी ग्रोथ हार्मोन का जो स्रावण है ये कहाँ से होता है? तो फ्रेंड्स ग्रोथ हार्मोन का जो स्रावण है ये पिट्यूटरी ग्लैंड से होता है। और फ्रेंड्स ये जो पिट्यूटरी ग्लैंड है इसे हम मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं। कौन सी फ्रेंड? मास्टर ग्लैंड भी हम इसको कहते हैं। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मनुष्य की सौंदर्यता का अध्ययन क्या कहलाता है? तो फ्रेंड्स मनुष्य की जो सौंदर्यता का अध्ययन होता है इसे हम कहते हैं कैलोलॉजी। हमारा आंसर हो जाएगा कैलोलॉजी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मनुष्य में पसलियों यानी रिब्स की संख्या कितनी होती है? तो फ्रेंड्स जो रिब्स होती हैं यानी जो हमारी पसलियां होती हैं इनकी संख्या होती है, अगर मैं संख्या की बात करूं तो ये होती है चौबीस, और अगर जोड़ी में बात करूं तो ये बारह जोड़ी होती है। बारह जोड़ी यानी इनकी अगर संख्या पूछी जाए तो कितनी होती है? चौबीस होती है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन है, मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग क्या है? तो फ्रेंड्स मस्तिष्क का जो सबसे बड़ा भाग होता है ये होता है प्रमस्तिष्क। फ्रेंड्स मैं आपको डायग्राम की सहायता से यहाँ बता देती हूँ कि प्रमस्तिष्क जो सेरेब्रम होता है ये कहाँ होता है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ जो ये जितना भी हिस्सा दिख रहा है फ्रेंड्स ये होता है प्रमस्तिष्क। क्या होता है फ्रेंड्स? प्रमस्तिष्क होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, सेरेब्रम भी कहते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मानव खोपड़ी यानी ह्यूमन स्किल में हड्डियां पाई जाती हैं। तो फ्रेंड्स मानव खोपड़ी ह्यूमन स्किल में जो हड्डियां पाई जाती हैं इनकी संख्या कितनी होती है? तो फ्रेंड्स इनकी संख्या कितनी होती है? आठ। और फ्रेंड्स अगर आपसे पूछा जाता है कि मनुष्य के सिर में कितनी हड्डियां पाई जाती हैं, तो फ्रेंड्स अगर सिर शब्द का यूज़ हो रहा है तो फ्रेंड्स कितनी हड्डियां पाई जाती हैं, आप कहेंगे उनतीस हड्डियां पाई जाती हैं। फ्रेंड्स अब उनतीस हड्डियां कैसे, तो मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर देती हूँ। फ्रेंड्स जो आठ हड्डियां होती हैं फ्रेंड्स ये कहाँ पर, स्कल यानी कि खोपड़ी में होती हैं। और फ्रेंड्स अगर मैं चेहरे की बात करूँ तो जो चौदह हड्डियाँ होती हैं ये चेहरे में होती हैं। और फ्रेंड्स जो छह हड्डियां होती हैं ये दोनों साइड के कान में होती हैं। कितने किस में होती हैं फ्रेंड्स? कान में होती हैं। और फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं तो एक हड्डी जो होती है ये कहाँ होती है? तो फ्रेंड्स ये गर्दन में होती है। इस प्रकार आप काउंट कर सकते हैं फ्रेंड्स, ये हो गई बीस और एक हो गई इक्कीस, और फ्रेंड्स ये आठ को अगर आप इसमें काउंट कर देंगे तो फ्रेंड्स कितनी हो गई, कुल उनतीस हड्डियां हो गई। अगर आपसे पूछा जाता है मनुष्य के सिर में कितनी हड्डियां पाई जाती हैं तो उनतीस हड्डियां पाई जाती हैं। और अगर आपसे सीधा पूछा जाता है खोपड़ी में तो आठ हड्डियां। फ्रेंड्स अगर चेहरे की बात की जाए तो चौदह हड्डियां पाई जाती हैं। और फ्रेंड्स अगर कान की बात की जाए तो छः हड्डियाँ। और फ्रेंड्स लेकिन याद रखिएगा अगर एक कान की बात होती है फ्रेंड्स तो तीन हड्डियाँ ही पाई जाती हैं एक कान में।
फ्रेंड्स अगर गर्दन की बात की जाए तो गर्दन में सिर्फ एक ही हड्डी पाई जाती है। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मानव शरीर में मांसपेशियों की कुल संख्या कितनी होती है। तो फ्रेंड्स मानव शरीर में मांसपेशियों की जो कुल संख्या होती है ये होती है छः सौ उनतालीस होती है। कितनी होती है? छः सौ उनतालीस, सिक्स थ्री नाइन। और फ्रेंड्स अगर मैं मांसपेशी से कोई क्वेश्चन उठाऊं तो फ्रेंड्स एक क्वेश्चन ही एग्जाम में बार बार पूछा जाता है कि मानव शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी कौन सी होती है। तो फ्रेंड्स मानव शरीर की जो सबसे बड़ी मांसपेशी है ये होती है ग्लूटस मैक्सिमस। क्या होती है फ्रेंड्स? ग्लूटस मैक्सिमस इसका नाम है और ये मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फ्रेंड्स इसमें आप स्टार पॉइंट लगा लीजिए और नोट करके इसको आप ज़रूर लिख लीजिएगा। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि मानव शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी कौन सी होती है। तो मानव शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी ग्लूटस मैक्सिमस। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है। तो फ्रेंड्स मानव शरीर का जो सामान्य तापमान यानी जो कि टेम्परेचर होता है ये कितना होता है? सैंतीस डिग्री सेल्सियस। और अगर हम फॉरेनहाइट में बात करें फ्रेंड्स तो फॉरेनहाइट में कितना होता है? तो ये होता है अट्ठानवे पॉइंट छह डिग्री फॉरेनहाइट हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फ्रेंड्स मैं जानती हूँ इंग्लिश मीडियम वालों के लिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही होगी, तो मैं आगे से जो हमारी पी डी एफ वगैरह रहेंगी मैं आगे से अपनी वीडियो में इस चीज़ का खास ख्याल रखूँगी कि मैं इन चीज़ों को इंग्लिश में भी आपके लिए प्रोवाइड कर सकूँ, ताकि हमारे जो इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी ना हो और उन्हें दूसरे चैनल पर मूव ना करना पड़े। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मानव शरीर की ताप नियंत्रक ग्रंथि कौन सी होती है। तो फ्रेंड्स ऐसी कौन सी ग्लैंड है जो मानव शरीर के ताप को नियंत्रित करती है? तो बहुत से स्टूडेंट जो होंगे ये इसका आंसर जानते होंगे। तो फ्रेंड्स चलिए जल्दी से आप कमेंट सेक्शन में इसका आंसर कमेंट कर दीजिए। और फ्रेंड्स इसका हमारा आंसर है हाइपोथैलेमस ग्लैंड। क्या है फ्रेंड्स? Hypothalamus gland. अगर फ्रेंड्स मैं हाइपोथैलेमस ग्लैंड की बात करूं, इसके कार्यों की बात करूं, तो आप पहला कार्य ही यहाँ पर देख सकते हैं कि ये हमारे शरीर की ताप नियंत्रक ग्रंथि होती है। ये हमारे शरीर के टेम्परेचर को कंट्रोल करती है। और फ्रेंड्स अगर और हम इसकी बात करें तो फ्रेंड्स ये पिट्यूटरी ग्लैंड जो होती है ये उसके नियंत्रण का कार्य करती है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि पिट्यूटरी ग्लैंड या पिट्यूटरी ग्रंथि को नियंत्रित करने का कार्य कौन सी ग्रंथि करती है? तो फ्रेंड्स हाइपोथैलेमस ग्रंथि जो है ये पिट्यूटरी ग्लैंड के नियंत्रण का कार्य करती है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मानव शरीर में गुणसूत्रों यानी क्रोमोसोम्स की जो संख्या है ये कितनी होती है?
तो फ्रेंड्स मानव शरीर में जो क्रोमोसोम यानी गुणसूत्र की संख्या है ये कितनी होती है, छियालीस होती है। और अगर मैं जोड़े में बात करूं तो फ्रेंड्स तेईस जोड़े होते हैं। और फ्रेंड्स ये तेईस जोड़े हैं ये कैसे होते हैं, तो फ्रेंड्स जो बाईस जोड़े होते हैं इनमें से ये समजात गुणसूत्र कहलाते हैं। ये पुरुष और मादा दोनों में समान ही होते हैं। और फ्रेंड्स एक जोड़ा जो होता है ये पुरुष में भी भिन्न होता है और मादा में भिन्न होता है। तो फ्रेंड्स जो पुरुष में एक गुणसूत्र का जो जोड़ा होता है, तो फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं पुरुष की तो ये एक्स वाई होता है। और फ्रेंड्स अगर करूं बात मैं मादा की तो फ्रेंड्स ये मादा में एक्स एक्स होता है फ्रेंड्स। और अगर मैं यहाँ पर जैसे नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है लिंग निर्धारण किसके कारण होता है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने बताया आपको जो कि मानव यानी मनुष्य में जो पुरुष होते हैं इनमें जो एक्स वाई क्रोमोसोम का एक जोड़ा होता है फ्रेंड्स, इसके कारण ही फ्रेंड्स लिंग का निर्धारण होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप हमारा आंसर भी देख सकते हैं, इसका आंसर क्या है, पुरुष को क्रोमोसोम पर। और फ्रेंड्स पुरुष क्रोमोसोम पर मैंने आपको बताया वो जो तेईसवां जोड़ा होता है एक्स वाई का, ये ही लिंग का निर्धारण करता है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और यहाँ पर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मानव शरीर में रक्त की मात्रा शरीर के भार का कितना प्रतिशत होती है। तो फ्रेंड्स मानव शरीर में जो रक्त की मात्रा होती है ये शरीर के भार का कितना होती है फ्रेंड्स, सात प्रतिशत होती है। आप हमारा आंसर देख सकते हैं कितना होती है, सात प्रतिशत। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है रक्तचाप यानी कि ब्लड प्रेशर मापने की यंत्र को क्या कहा जाता है। तो फ्रेंड्स ब्लड प्रेशर नापने के जो यंत्र है रक्तचाप मापक यंत्र है, इसे हम कहते हैं स्फिग्नोमैनोमीटर। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप अच्छे से इसको याद कर लीजिएगा। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है लाल रक्त कण यानी कि जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं इनका निर्माण कहाँ होता है। फ्रेंड्स यहाँ पर सेल्स की जगह कॉर्पोसल्स भी होता है, आप याद रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स जो लाल रक्त कण होती है इनका जो निर्माण होता है तो फ्रेंड्स यह कहाँ पर होता है, अस्थि मज्जा यानी कि बोन मैरो में होता है इसका निर्माण। और फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं भ्रूण अवस्था में जो इनका निर्माण है यानी लाल रक्त कणिका का जो निर्माण है तो ये कहाँ पर होता है, तो फ्रेंड्स ये यकृत में होता है। एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, आप याद रखिएगा। भ्रूण अवस्था में जो आरबीसीज होती है इनका निर्माण कहाँ होता है, तो यकृत में होता है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है लाल रक्त कण यानी कि रेड ब्लड सेल्स को कहा जाता है। तो फ्रेंड्स रेड ब्लड सेल्स है इनका एक और नाम होता है जिन्हें हम कह कहते हैं एरिथ्रोसाइट्स कहते हैं, आप याद रखिएगा। अब नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है टीबिया नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है। तो फ्रेंड्स जो टीबिया नामक हड्डी है ये कहाँ पाई जाती है, तो पैर में पाई जाती है।
अगर मैं बात करूं पैर की हड्डी की तो फ्रेंड्स एक और यहाँ पर बोन है जो पाई जाती है, यहाँ पर बहुत सी बोन पाई जाती हैं और एक और बोन है फ्रेंड्स जो कि हमारे शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है। मैंने इसका आंसर आपको पहले भी बताया है, यहाँ मैं रिवाइज करवा देती हूँ कि पैर में जो हड्डी पाई जाती है फीमर कहाँ पाई जाती है, जांघ में। तो फ्रेंड्स ये हमारे शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है, सबसे बड़ी हड्डी होती है कौन सी फ्रेंड्स, फीमर, याद रखिएगा। और फ्रेंड्स बड़ी के साथ मैं यहाँ पर आपको बता देती हूँ हमारे शरीर की जो सबसे छोटी हड्डी होती है फ्रेंड्स तो ये होती है स्टेपीज होती है, स्टेपीज। और फ्रेंड्स ये कहाँ पर पाई जाती है तो ये कान में पाई जाती है, याद रखिएगा आप। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मानव शरीर में जल की मात्रा पाई जाती है। तो फ्रेंड्स मानव शरीर में जो जल की मात्रा है ये होती है पैंसठ से अस्सी प्रतिशत। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मनुष्य के दांतों और हड्डियों में होता है। तो फ्रेंड्स ऐसा कौन सा पदार्थ है जो मनुष्य के दांतों और हड्डियों में पाया जाता है? तो ये होता है कैल्शियम एवं फास्फोरस। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मनुष्य के शरीर में एमिनो अम्ल की संख्या होती है। तो फ्रेंड्स मनुष्य के शरीर में जो एमिनो अम्ल यानी एमिनो एसिड्स होते हैं इनकी कितनी संख्या होती है फ्रेंड्स? तो बीस होती है। कितनी होती है? बीस। फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं एमिनो अम्ल की तो फ्रेंड्स प्रो इनको क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स इनको प्रोटीन की मूल संरचनात्मक इकाई कहा जाता है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रोटीन की मूल संरचनात्मक इकाई क्या होती है, तो हमारा आंसर होगा एमिनो अम्ल या एमिनो एसिड। और फ्रेंड्स एक और क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है एमिनो अम्ल से कि प्रोटीन का जब जल अपघटन किया जाता है तो फ्रेंड्स इससे क्या बनता है? तो फ्रेंड्स जब हम प्रोटीन का जल अपघटन करते हैं, प्रोटीन का जब हम जल अपघटन करेंगे तो फ्रेंड्स क्या बनता है? एमिनो अम्लों का मिश्रण बनता है। एमिनो अम्ल का मिश्रण हमें यहाँ से प्राप्त होता है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो फ्रेंड्स सभी जानते होंगे मनुष्य के शरीर की जो सबसे बड़ी ग्रंथि है ये कौन सी होती है? तो फ्रेंड्स ये यकृत यानी कि लीवर होती है। और फ्रेंड्स अब मैं यहाँ पर बात करूँ यकृत की, जैसे फ्रेंड्स हम अपनी भाषा में जिगर या कलेजा भी कहते हैं और फ्रेंड्स इंग्लिश में से क्या कहते हैं? तो इस इंग्लिश में इसे लीवर कहते हैं। फ्रेंड्स इसके मैं आपको कार्य बता देती हूँ। तो फ्रेंड्स वसा के पाचन के समय फ्रेंड्स जो उत्पन्न अमोनिया होता है ये इसको अमोनिया को फ्रेंड्स यूरिया में कन्वर्ट कर देता है। अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट करने का कार्य कौन करता है? फ्रेंड्स एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, तो हमारा आंसर होगा यकृत। यकृत में जो वसा के पाचन के समय उत्पन्न जो अमोनिया रहता है इसका यूरिया में परिवर्तन कर देता है हमारा यकृत। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मनुष्य के शरीर में विटामिन ए किस अंग में संचित होता है? तो फ्रेंड्स जो मनुष्य का शरीर होता है इसमें विटामिन ए को कहाँ संचित किया जाता है? तो फ्रेंड्स जो हमारा यकृत होता है इसमें विटामिन ए संचित हो जाता है। फ्रेंड्स अब बात करूं विटामिन ए की, तो इसका जो रासायनिक नाम होता है ये होता है रेटिनॉल। क्या होता है फ्रेंड्स? रेटिनॉल। और इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? तो फ्रेंड्स इसकी कमी से होता है रतौंधी रोग। कौन सा रोग होता है फ्रेंड्स? रतौंधी रोग होता है। अब ये रतौंधी रोग क्या होता है? तो फ्रेंड्स ये रतौंधी रोग जो होता है इसमें रात के समय दिखाई देने में समस्या होती है। जो व्यक्ति होता है उसको रात में देखने में बहुत ही ज़्यादा परेशानी होती है। और फ्रेंड्स जो रेटिनॉल जो है ये इसका रासायनिक नाम है, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। फ्रेंड्स अब हमने यहाँ पर विटामिन ए की तो बात कर ली, अब लेकिन हम यहाँ पर यकृत की बात भी करते हैं। यकृत के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर देख लेते हैं जो कि एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स रक्त का थक्का बनाने के लिए जो आवश्यक प्रोटीन होता है, कौन सा प्रोटीन होता है फ्रेंड्स? आप कमेंट सेक्शन में जल्दी से कमेंट करिए। तो फ्रेंड्स रक्त का थक्का बनाने के लिए जो आवश्यक प्रोटीन होता है ये होता है फाइब्रिनोजन। कौन सा होता है? फाइब्रिनोजन नामक जो प्रोटीन होता है। और फ्रेंड्स इसका निर्माण कहाँ पर होता है? तो फ्रेंड्स इसका निर्माण होता है हमारे यकृत में। फ्रेंड्स जो फाइब्रिनोजन प्रोटीन होता है ये रक्त का थक्का बनाने में सहायता करता है। जब हमें कोई भी चोट लग जाती है और उससे रक्त का स्राव होता है तो फ्रेंड्स जो फाइब्रिनोजन प्रोटीन है ये विटामिन के के साथ मिलकर वहाँ पर रक्त का थक्का बनाते हैं, जिससे कि जो रक्त है हमारे शरीर से बाहर ना निकल पाए। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी होती है? तो फ्रेंड्स मानव शरीर की जो सबसे छोटी ग्रंथि है ये होती है पिट्यूटरी ग्रंथि, जिसे हम क्या कहते हैं? पिट्यूटरी ग्रंथि, या इसे हम कहते हैं मास्टर ग्रंथि। मास्टर ग्रंथि इसे कहते हैं, या फिर इंग्लिश में बात करूं तो इसे कहते हैं मास्टर ग्लैंड। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, लार यानी सलाइवा में पाए जाने वाला एंजाइम है। तो फ्रेंड्स लार में पाए जाने वाला जो एंजाइम है ये होता है टायलिन। कौन सा होता है फ्रेंड्स? टायलिन एंजाइम होता है जो कि लार में पाया जाता है। और बात करूं अगर टायलिन एंजाइम की, तो ये टायलिन एंजाइम जो होता है ये स्टार्च का परिवर्तन ग्लूकोज में करता है। किसका फ्रेंड्स? स्टार्च का परिवर्तन ये ग्लूकोज में कर देता है। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा एंजाइम है जो स्टार का स्टार्च का परिवर्तन ग्लूकोज में करता है, तो हमारा आंसर होगा टायलिन एंजाइम। और फ्रेंड्स अगर लार में पाए जाने वाले एंजाइम की बात करते हैं तो यहाँ एक और मुख्य एंजाइम पाया जाता है जो कि होता है लाइसोजाइम। कौन सा फ्रेंड्स? लाइसोजाइम होता है। और फ्रेंड्स ये जो एंजाइम होता है ये जीवाणुनाशी होता है। किस प्रकार का एंजाइम होता है? जीवाणुनाशी। यानी जब हम भोजन को ग्रहण करते हैं उस समय हमारे शरीर में बहुत से छोटे छोटे कीटाणु चले जाते हैं और ये उनको नष्ट करने का कार्य करता है लाइसोजाइम एंजाइम। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा यहाँ पर क्वेश्चन है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वृक्क यानी किडनी का वजन होता है। तो फ्रेंड्स किडनी का वजन कितना होता है? तो फ्रेंड्स हमारा आंसर हो जाएगा एक सौ पचास ग्राम। किडनी का वजन कितना होता है? एक सौ पचास ग्राम। और फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं किडनी की यानी वृक्क की, तो हमारा जो शरीर होता है इसमें रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है? तो फ्रेंड्स रक्त के शुद्धिकरण की जो प्रक्रिया होती है किडनी यानी हमारे वृक्क में ही होती है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है श्वेत रक्त कण यानी व्हाइट ब्लड सेल्स का जीवन काल कितना होता है? तो व्हाइट ब्लड सेल का जीवन काल जो है ये एक से चार दिन का होता है। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा एक से चार दिन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है श्वेत रक्त कण यानी व्हाइट ब्लड सेल्स को कहा जाता है। तो फ्रेंड्स इनको कहा जाता है ल्यूकोसाइट्स। क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? ल्यूकोसाइट्स इनको कहा जाता है। फ्रेंड्स बहुत से बच्चे जैसे कमेंट करते हैं कि इनको ऑब्जेक्टिव टाइप में लेके आओ, तो फ्रेंड्स मेरा ऐसा मानना है, मैं लेकिन आपके लिए ऐसा करूंगी कि आगे से जो मेरी वीडियोस रहेंगी मैं इनको आपके लिए ऑब्जेक्टिव टाइप में लेके आऊंगी जिनके चार ऑप्शंस रहेंगे फ्रेंड्स। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप डायरेक्ट आंसर याद करते हैं तो आप परीक्षा में चार ऑप्शन देखने से पहले ही अपने माइंड में क्लिक कर चुके रहेंगे कि इसका जो आंसर है ये क्या होने वाला है। तो फ्रेंड्स मेरा ऐसा मानना है कि आप इस तरीके से पढ़ें। बाकी अगर आप कहते हैं तो मैं ऐसा ज़रूर करूंगी कि मैं इनको ऑप्शनल वाइज लेके आऊँगी, मैं एक क्वेश्चन और उसके चार ऑप्शन रहेंगे और फिर मैं उस क्वेश्चन को वहाँ पर डिस्क्राइब करूँगी। ठीक है फ्रेंड्स, और आप फीडबैक भी ज़रूर देते जाइए साथ साथ में कि आपको किस तरीके से पढ़ना है, मैं आपको उसी तरीके से ही पढ़ाने के लिए तैयार हूँ। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सबसे छोटी ग्रंथि यानी स्मॉल ग्लैंड होती है। तो फ्रेंड्स हमारे शरीर की जो सबसे छोटी ग्रंथि होती है ये होती है पिट्यूटरी ग्रंथि, जिसे हम मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं। हमारा आंसर हो जाएगा पिट्यूटरी ग्रंथि। अगर फ्रेंड्स मैं इसके वजन की बात करूं तो इसका जो वजन होता है ये ज़ीरो पॉइंट सिक्स ग्राम होता है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। और फ्रेंड्स ये किस प्रकार की ग्रंथि होती है? तो फ्रेंड्स ये एक अंतःस्रावी ग्रंथि है। कैसी ग्रंथि है फ्रेंड्स? अंतःस्रावी ग्रंथि है। और फ्रेंड्स अगर आप बात करें अंतःस्रावी ग्रंथि क्या होती है तो मैं आपको बता देती हूँ। अंतःस्रावी ग्रंथि जो होती है ये अपने हार्मोन को सीधे रक्त में स्रावित कर देती हैं। ऐसी ग्रंथियां जो अपने हार्मोन को सीधे रक्त में स्रावित कर देती हैं ये अंतःस्रावी ग्रंथि कहलाती हैं। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है स्वस्थ मनुष्य की सांस लेने की दर कितनी होती है? तो फ्रेंड्स एक स्वस्थ मनुष्य की सांस लेने की जो दर होती है ये होती है सोलह से अठारह बार। एक जो स्वस्थ मनुष्य है ये एक मिनट में सोलह से अठारह बार सांस लेता है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है श्वेत रक्त कणिका का जीवन काल कितना होता है? तो फ्रेंड्स जो श्वेत रक्त कणिकाएं होती हैं इनका जो जीवन काल है ये होता है दो से चार दिन का। कितना? दो से चार दिन का। फ्रेंड्स अगर ऑप्शन में एक से चार दिन आता है तो आप उसे भी करेक्ट आंसर लगाएंगे और अगर दो से चार दिन आता है तो आप इसे भी करेक्ट आंसर लगाएंगे।
चलिए फ्रेंड्स, तो अब बढ़ते हैं आप हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है जीवन की मूलभूत इकाई किसे कहा जाता है। तो फ्रेंड्स जो जीवन की मूलभूत इकाई होती है ये हम कहते हैं कोशिका के लिए। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा कोशिका। और फ्रेंड्स कोशिका के बारे में मैं अब आपको एक्स्ट्रा फैक्ट्स बता देती हूँ जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे कोशिका की खोज है ये किसने की थी? तो फ्रेंड्स कोशिका की खोज की थी रॉबर्ट हुक ने, और रॉबर्ट हुक ने सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में कोशिका की खोज की थी। फ्रेंड्स एक और क्वेश्चन कोशिका से पूछा जाता है कि ये जो कोशिका सिद्धांत है ये किसने दिया था? तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं दो क्वेश्चन को यहाँ पर कवर कर रही हूँ। जैसे कि कोशिका सिद्धांत है ये स्लाइडेन एवं स्वान ने दिया था। और फ्रेंड्स सन भी पूछा जाता है कि कोशिका सिद्धांत स्लाइडेन एवं स्वान द्वारा किस सन में प्रतिपादित किया गया था? तो फ्रेंड्स अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में इसको प्रस्तुत किया गया था। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कौन सा तत्व मानव शरीर में सर्वाधिक पाया जाता है? तो फ्रेंड्स ऐसा कौन सा तत्व है जो कि मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो हमारा आंसर होगा ऑक्सीजन। और फ्रेंड्स अगर इसका परसेंटेज पूछा जाता है तो आप वहां पे बता सकते हैं इसका परसेंटेज कितना होता है। तो मानव शरीर में इसका जो प्रतिशत होता है ये पैंसठ परसेंट होता है। फ्रेंड्स मैं अब आपको कुछ ऐसे तत्व बता देती हूँ जो कि सर्वाधिक मात्रा में मानव शरीर में पाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये ऐसे छह तत्व हैं जो कि सर्वाधिक प्रधानता में हमारे शरीर में पाए जाते हैं। फ्रेंड्स पहला जैसे कि मैंने अभी बताया आपको ऑक्सीजन है, ये परसेंटेज अगर पूछा जाए तो पैंसठ परसेंट। और फ्रेंड्स सेकंड अगर मैं बात करूं तो जो कार्बन होता है इसकी अठारह प्रतिशत मात्रा हमारे शरीर में, मानव शरीर में पाई जाती है। फ्रेंड्स आगे मैं बात करती हूं तो जो हाइड्रोजन है ये दस प्रतिशत पाया जाता है। नेक्स्ट नाइट्रोजन है जो कि चौथे नंबर पे है, ये तीन दशमलव दो प्रतिशत में पाया जाता है। फ्रेंड्स कैल्शियम की बात करूँ तो वन पॉइंट फाइव परसेंट और फ्रेंड्स अगर मैं फास्फोरस की बात करती हूँ तो ये एक दशमलव दो प्रतिशत हमारे शरीर में पाया जाता है। मैं आशा करती हूँ कि जो मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ, जो मैं समझा रही हूँ, वो आपके समझ में आ रहा होगा। फ्रेंड्स सेशन को लाइक कर दीजिए अगर आपको मेरा पढ़ाना पसंद आ रहा है। अब चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है किस प्रोटीन की मौजूदगी के कारण शरीर के भीतर रक्त का थक्का नहीं जमता है? तो फ्रेंड्स ऐसा कौन सा प्रोटीन है जिसकी मौजूदगी के कारण शरीर के भीतर रक्त का थक्का नहीं जमता है? फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा हेपेरिन नामक प्रोटीन। जो फ्रेंड्स हेपेरिन प्रोटीन होता है इसके कारण हमारे शरीर में रक्त का थक्का जो है ये नहीं जमता है। फ्रेंड्स और मैं बता दूं शरीर के भीतर रक्त का थक्का जमने की अगर बात है तो फ्रेंड्स हमारा जो ब्लड है ये हमारी पूरी बॉडी में सर्कुलेट होता है और फ्रेंड्स उस वहाँ पे ये जो हेपेरिन नामक जो प्रोटीन होता है इसके कारण हमारे शरीर में रक्त का थक्का नहीं जमता है। अगर किसी व्यक्ति, किसी पर्सन के शरीर के अंदर फ्रेंड्स अगर रक्त का थक्का जम जाता है, ब्लड का क्लॉट बन जाता है फ्रेंड्स, तो हेपेरिन नामक प्रोटीन होता है इसके ही इंजेक्शन दिए जाते हैं ताकि जो रक्त का थक्का है वो पिघल कर निकल सके। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है यहाँ पर पचे हुए भोजन का जो अवशोषण है ये कहाँ पर होता है? तो फ्रेंड्स पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है हमारी छोटी आंत में। हमारा सही आंसर हो जाएगा छोटी आंत, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन। फ्रेंड्स ये जो छोटी आंत होती है ये हमारे पाचन तंत्र का हिस्सा होती है, हमारी आहार नाल का एक मुख्य हिस्सा होती है। और फ्रेंड्स अगर मैं इसकी लंबाई की बात करूं तो एक वयस्क मनुष्य में इसकी जो लंबाई होती है फ्रेंड्स ये छह दशमलव पाँच मीटर तक लंबी होती है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मानव शरीर में खून का शुद्धिकरण की जो प्रक्रिया है इसको हम क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स जो खून के शुद्धिकरण की जो प्रक्रिया होती है इसे हम कहते हैं डायलिसिस। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा डायलिसिस। फ्रेंड्स एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपके लिए, ये जो डायलिसिस की प्रक्रिया है मैं इसे एक्सप्लेन करूंगी ये क्या होती है। तो फ्रेंड्स डायलिसिस की प्रक्रिया को तब अपनाया जाता है जब किसी व्यक्ति के फ्रेंड्स वृक्क यानी गुर्दे सही से काम नहीं कर रहे हो, उसकी किडनी सही से काम नहीं कर रही हो, तो फ्रेंड्स इसके लिए फ्रेंड्स डायलिसिस का यूज़ किया जाता है। और फ्रेंड्स कुछ मैं आपको एग्जांपल्स बता देती हूँ, जैसे गुर्दे से जुड़े रोग, लंबे समय से मधुमेह के जो रोगी होते हैं या उच्च रक्तचाप यानी जो बी पी के मरीज होते हैं, ऐसी परिस्थितियों में कई बार डायलिसिस की फ्रेंड्स आवश्यकता पड़ती है। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पेट में भोजन को पचाने के लिए आवश्यकता होती है। तो फ्रेंड्स पेट में भोजन के पाचन के लिए किस चीज़ की आवश्यकता होती है? तो फ्रेंड्स जो एंजाइम होते हैं इनकी आवश्यकता होती है भोजन के पाचन के लिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बोमन कैप्सूल पाया जाता है। तो फ्रेंड्स जो बोमन कैप्सूल है ये कहाँ पर पाया जाता है? तो फ्रेंड्स ये किडनी में पाया जाता है। और मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ कि ये होता क्या है। तो फ्रेंड्स जो बोमन कैप्सूल होता है ये स्तनधारियों के गुर्दे यानी किडनी में नेफ्रॉन पर कप के आकार का एक थैलीनुमा संरचना होती है फ्रेंड्स, जो मूत्र के बनने के लिए रक्त का निस्पंदन करता है। फ्रेंड्स मैं आपको डायग्राम में एक्सप्लेन कर देती हूँ। फ्रेंड्स ये जो नेफ्रॉन की संरचना आपको यहाँ पर दिख रही है, इसमें फ्रेंड्स ये प्यालीनुमा जो संरचना दिख रही है कप के आकार की, फ्रेंड्स ये कहलाता है बोमन कैप्सूल। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कोशिका की आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं? तो फ्रेंड्स कोशिका की आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स हमारा आंसर होगा लाइसोसोम को। फ्रेंड्स लाइसोसोम को कोशिका की आत्महत्या की थैली कहा जाता है। फ्रेंड्स अब लाइसोसोम को कोशिका की आत्महत्या की थैली क्यों कहा जाता है? तो फ्रेंड्स जो कोशिकाएं होती हैं जब ये क्षतिग्रस्त हो जाती हैं या मृत होने की कंडीशन में आती हैं तो फ्रेंड्स ये लाइसोसोम में जाकर फट जाती हैं और फ्रेंड्स मुक्त एंजाइम अपनी ही कोशिकाओं को पचा देते हैं। और फ्रेंड्स इस कारण से लाइसोसोम को आत्मघाती थैली या आत्महत्या की थैली कहते हैं। फ्रेंड्स और इसकी अगर मैं बात कर लूँ कि लाइसोसोम की खोज किसने की थी, तो लाइसोसोम की जो खोज है सर्वप्रथम क्रिश्चियन डी ड्रूवे ने उन्नीस सौ पचपन में की थी। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रक्त एक किस प्रकार का ऊतक है? तो फ्रेंड्स जो रक्त है ये एक तरल संयोजी ऊतक है। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा तरल संयोजी ऊतक। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है फ्रेंड्स, तो आप इसमें I am P लगा लीजिए। अब फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं रक्त से जुड़े हुए फैक्ट थी। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर जितने भी रक्त से जुड़े हुए फैक्ट है उन सभी को कवर किया है। जैसे कि रक्त किस प्रकार का ऊतक है, तो रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है। और फ्रेंड्स एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि मानव शरीर में रक्त की जो मात्रा है मानव शरीर का कितना प्रतिशत होती है। फ्रेंड्स तो ये लगभग सात प्रतिशत होती है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है रक्त एक क्षारीय विलयन है, एग्जाम में पूछा जाता है। और फ्रेंड्स इसका पी एच मान भी पूछा जाता है, तो इसका जो पी एच मान होता है ये होता है सात दशमलव चार। नेक्स्ट की अगर बात करें तो फ्रेंड्स एक वयस्क मनुष्य में औसतन कितना रक्त पाया जाता है, तो फ्रेंड्स पाँच से छह लीटर रक्त पाया जाता है। नेक्स्ट है महिलाओं में पुरुषों की तुलना में डेढ़ लीटर रक्त कम होता है। और फ्रेंड्स रक्त में दो प्रकार के पदार्थ पाए जाते हैं फ्रेंड्स, पहला होता है प्लाज्मा और फ्रेंड्स दूसरा होता है रुधिराणु, जिसे हम ब्लड कार्पसल्स कहते हैं। फ्रेंड्स अब इसमें परसेंटेज भी पूछा जाता है कि किसका कितना परसेंटेज होता है, तो मैं ब्लड को यहाँ पर एक्सप्लेन कर देती हूँ। फ्रेंड्स जो ब्लड होता है इसमें दो पार्ट होते हैं, पहला पार्ट होता है ब्लड प्लाज्मा का और दूसरा होता है ब्लड सेल्स या इन्हें हम कहते हैं ब्लड कार्पसल्स। फ्रेंड्स और जो ब्लड प्लाज्मा होता है फ्रेंड्स इसका जो प्रतिशत होता है ये लगभग पचपन प्रतिशत होता है। और फ्रेंड्स अगर ब्लड कॉर्पसल्स या ब्लड सेल्स की बात करूं तो फ्रेंड्स ये पैंतालीस परसेंट होते हैं। और फ्रेंड्स इसके भी तीन भाग होते हैं, जैसा कि मैं आपको बता देती हूँ। पहला होता है रेड ब्लड सेल्स फ्रेंड्स, दूसरा होता है व्हाइट ब्लड सेल्स और फ्रेंड्स नेक्स्ट होता है प्लेटलेट्स, जैसा कि आप यहाँ पर डायग्राम में देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और फ्रेंड्स नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है जार्विक सेवन क्या है। तो फ्रेंड्स जो जार्विक सेवन है ये एक प्रकार का कृत्रिम हृदय है। क्या है फ्रेंड्स? कृत्रिम हृदय है। यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा जार्विक सेवन क्या है, तो फ्रेंड्स ये कृत्रिम हृदय है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सबसे लंबी पेशी कौन सी है। तो फ्रेंड्स सबसे लंबी पेशी जो है ये होती है सटोरियास। कौन सी फ्रेंड्स? सटोरियास। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा सटोरियास। और फ्रेंड्स अगर मैं यहाँ पर सबसे बड़ी पेशी की बात करूँ तो फ्रेंड्स जो सबसे बड़ी पेशी होती है मानव शरीर की ये होती है ग्लूमस मैक्सिकस। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मानव मूत्र किसके कारण दुर्गंध देता है। तो फ्रेंड्स जो मानव मूत्र है ये यूरिया के कारण दुर्गंध देता है। यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यूरिया। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा क्वेश्चन है सबसे बड़ी लार ग्रंथि कौन सी है। तो फ्रेंड्स मानव शरीर की जो सबसे बड़ी लार ग्रंथि होती है ये होती है पैरोटिड ग्लैंड्स। और फ्रेंड्स इसे हम हिंदी में कहते हैं कर्णपूर्व ग्रंथि। फ्रेंड्स वैसे इंग्लिश में ही लिखा आता है, बाकी हिंदी में भी आप याद कर लीजिएगा, इसे कहते हैं कर्णपूर्व ग्रंथि। फ्रेंड्स अगर लार ग्रंथि की बात करूं तो फ्रेंड्स हमारे शरीर में, मानव शरीर में फ्रेंड्स तीन लार ग्रंथियां पाई जाती हैं, तीन सलाइवा ग्लैंड्स पाई जाती हैं।
पहली होती है पैरोटिड ग्लैंड फ्रेंड्स, दूसरी होती है सबलिंगुअल और फ्रेंड्स तीसरी होती है सब मैक्सिलरी ग्लैंड। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है यहाँ पर सबसे छोटी डब्ल्यूबीसी कौन सी है? तो फ्रेंड्स सबसे छोटी जो डब्ल्यूबीसी यानी व्हाइट ब्लड सेल्स है ये होती है लिम्फोसाइट। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा लिम्फोसाइट। और यही अगर मैं बात करती हूँ सबसे बड़ी डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स कौन सी है सबसे बड़ी, तो फ्रेंड्स ये होती है मोनोसाइट। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, आप दोनों को याद रखिएगा, नोट डाउन करते चलिए साथ में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सबसे बड़ी शिरा कौन सी होती है? तो फ्रेंड्स मानव शरीर की जो सबसे बड़ी शिरा होती है ये होती है एम्फीरियर। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा एम्फीरियर। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और यहाँ पर फ्रेंड्स नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है अनुवांशिकी के पिता किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स अनुवांशिकी के जो पिता हैं, फादर ऑफ जेनेटिक्स, ये कहा जाता है ग्रेगर जॉन मेंडल के लिए। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ग्रेगर जॉन मेंडल। और फ्रेंड्स अगर मैं अनुवांशिकी की बात करूं तो यहाँ से दो क्वेश्चन है जो बहुत ही ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं, कई बार रिपीट हुए हैं कि जो डॉक्टर हरगोविंद खुराना है इनको किस संबंधित खोज के लिए फ्रेंड्स नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो फ्रेंड्स उन्नीस सौ अड़सठ में इन्होंने डी एन ए से संबंधित खोज की थी और इसके लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। फ्रेंड्स और मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या पूछी जाती है कितनी होती है? तो फ्रेंड्स मानव शरीर में जो गुणसूत्रों की संख्या होती है ये छियालीस होती है और जोड़े में बात करूं तो ये कितनी होते हैं, तेईस जोड़े होते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है राइबोसोम को क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स जो राइबोसोम होते हैं इनको कहा जाता है प्रोटीन की फैक्ट्री। एग्जाम में क्वेश्चन घुमाकर भी पूछा जाता है कि प्रोटीन की फैक्ट्री किसे कहा जाता है, तो वहां पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा राइबोसोम के लिए प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है रक्त का थक्का बनाने में सहायक विटामिन कौन सा है? तो जो रक्त का थक्का बनाने में सहायक विटामिन है ये होता है विटामिन के। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा विटामिन के। चलिए फ्रेंड्स पढ़ते हैं अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है टिटनेस से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो फ्रेंड्स जो टिटनेस बीमारी होती है इससे शरीर का तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा तंत्रिका तंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा चेचक का टीका की जो है इसकी खोज किसने की थी? तो फ्रेंड्स चेचक का जो टीका है इसकी खोज की थी एडवर्ड जेनर ने। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा एडवर्ड जेनर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो फ्रेंड्स जो इंसुलिन की खोज है ये किसने की थी? तो फ्रेंड्स बैटिंग एवं बेस्ट ने की थी। और अगर सन पूछा जाए तो उन्नीस सौ इक्कीस में इन्होंने इसकी खोज की थी इंसुलिन की। फ्रेंड्स एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है मानव शरीर में जो मधुमेह रोग है वो किसकी कमी से होता है? तो फ्रेंड्स इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग होता है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वस्तु का प्रतिबिंब आंख के किस भाग पर बनता है? तो फ्रेंड्स जो वस्तु का प्रतिबिंब होता है ये आंख के रेटिना पर बनता है। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा रेटिना।
चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नेत्रदान में आंख के किस भाग को दान किया जाता है? तो नेत्रदान में आंख का जो कॉर्निया वाला भाग होता है इसको दान किया जाता है। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, त्वचा का कैंसर किस कारण से होता है? तो जो त्वचा का कैंसर होता है ये सूर्य की हानिकारक परावैगनी किरणों से होता है। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा सूर्य की परावैगनी किरणों से। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कोशिका की खोज किस अंग्रेज वैज्ञानिक द्वारा की गई थी? तो फ्रेंड्स जो कोशिका की खोज है ये रॉबर्ट हुक के द्वारा की गई थी। हमारा आंसर हो जाएगा वैज्ञानिक रॉबर्ट हुक। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और यहाँ पर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सिरोसिस बीमारी मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करती है? तो फ्रेंड्स जो सिरोसिस बीमारी है ये किस मानव अंग को प्रभावित करती है? तो फ्रेंड्स ये करती है लीवर के लिए। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा लीवर। अगर मैं बात करूँ लीवर की यानी यकृत की, तो फ्रेंड्स ये हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। और फ्रेंड्स जो दो मुख्य प्रोटीन होते हैं फाइब्रिनोजन और हेपेरिन, इनका स्रावण भी कहाँ से, इनका स्रावण कहाँ से होता है? तो फ्रेंड्स ये यकृत लीवर से ही होता है। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप नोट डाउन करते चलिए साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूँ तो ये है, टाइफाइड से मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो फ्रेंड्स टाइफाइड से मानव शरीर की जो आंतें होती हैं ये प्रभावित होती हैं। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मनुष्य के मूत्र का पी एच मान कितना होता है? तो फ्रेंड्स मनुष्य के मूत्र यानी यूरिन का जो पी एच मान होता है तो फ्रेंड्स ये होता है छः। कितना होता है फ्रेंड्स? छः। तो ये किस प्रकार का विलयन हो जाएगा फ्रेंड्स? तो ये अम्लीय विलयन हो जाएगा, याद रखिएगा, पूछा जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनियां कहलाती हैं। तो फ्रेंड्स शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली जो रक्तवाहिनियां हैं फ्रेंड्स ये कहलाती हैं शिराएं। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा शिराएं। और फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं कि हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली जो रक्तवाहिनियां हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स ये होती हैं धमनियां। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में प्रतिदिन मूत्र बनता है। तो फ्रेंड्स जो यूरिन की मात्रा है मनुष्य के शरीर में जो प्रतिदिन बनती है ये होती है लगभग डेढ़ लीटर। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रक्त का अध्ययन कह, कहलाता है। तो फ्रेंड्स जो रक्त का अध्ययन है ये कहलाता है हेमेटोलॉजी। हमारा आंसर हो जाएगा हेमेटोलॉजी। और अगर मैं बात करूं कि जो हेमेटोलॉजी है इसका जनक किसे कहा जाता है, तो हेमेटोलॉजी का जनक कहा जाता है विलियम ह्यूनस के लिए। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, आप I am P लगा लीजिए इसमें या स्टार बना सकते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पीयूष ग्रंथि मानव शरीर के किस भाग में स्थित होती है? तो फ्रेंड्स जो पीयूष ग्रंथि होती है जिसे हम पिट्यूटरी ग्लैंड भी कहते हैं, ये मस्तिष्क में स्थित होती है। और फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं पीयूष ग्रंथि की तो इस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है।
अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है एलिसा प्रणाली यानी जो एलिसा टेस्ट होता है से किस वायरस का पता लगाया जाता है? तो फ्रेंड्स जो एलिसा टेस्ट होता है इससे एड्स बीमारी के एच I V virus का पता लगाया जाता है। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है मानव शरीर में रक्त के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स मानव शरीर में रक्त के शुद्धिकरण की जो प्रक्रिया होती है इसे हम कहते हैं डायलिसिस। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा डायलिसिस। और फ्रेंड्स जो रक्त का शुद्धिकरण है ये किस अंग द्वारा होता है? तो फ्रेंड्स वृक्क यानी कि किडनी द्वारा रक्त का शुद्धिकरण होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है हृदय के विकार का पता लगाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स हृदय हृदय के विकार का पता लगाने के लिए ई सी जी का प्रयोग किया जाता है। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ई सी जी। इसका फुल फॉर्म भी पूछ लिया जाता है तो ये होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, अब याद रखिएगा। फ्रेंड्स अगर इससे जुड़े हुए कुछ और टर्म्स की मैं बात कर लूँ तो फ्रेंड्स जैसे ई ई जी भी पूछ लिया जाता है तो इसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ। और ये किससे संबंधित है? तो फ्रेंड्स मस्तिष्क कष्ट संबंधी बीमारियों का पता लगाने के लिए ई ई जी का प्रयोग किया जाता है। और फ्रेंड्स जो पेसमेकर होता है ये हृदय की गति को कम गति कम हो जाने पर उसे सामान्य अवस्था में लाने के लिए पेसमेकर का यूज किया जाता है। और नेक्स्ट अगर मैं टर्म की बात करूं तो ये है सिटी स्कैन। और फिर फ्रेंड्स सिटी स्कैन का यूज़ क्यों किया जाता है फ्रेंड्स? तो शरीर के किसी भाग की विकृति का पता लगाने के लिए सिटी स्कैन का यूज़ किया जाता है। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है एक मानव शरीर में औसतन कितनी स्वाद नलिकाएं होती हैं? तो फ्रेंड्स एक मानव शरीर में जो स्वाद नलिकाएं होती हैं ये होती हैं दो हज़ार से आठ हज़ार। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दो हज़ार से आठ हज़ार। फ्रेंड्स अगर अब बात हुई है यहाँ पर स्वाद नलिकाएं यानी जीभ की बात हुई है तो मैं इससे जुड़े हुए कुछ आपको फैक्ट बता देती हूँ जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स जीभ जो उपस्थित स्वाद नलिकाएं होती है ये खाद्य पदार्थों का स्वाद ज्ञान कराती हैं हमारे लिए और इनकी जो औसतन संख्या होती है ये दो हज़ार से आठ हज़ार होती है। और फ्रेंड्स जो जीभ होती है ये मानव शरीर की एकमात्र ऐसी कंकाल पेशी पेशीय होती है, ऐसी स्केलेटन मसल होती है जिसके जो दोनों सिरे होते हैं फ्रेंड्स ये हड्डियों यानी बोन से जुड़े हुए नहीं होते हैं। फ्रेंड्स अब कंकाल की पेशी जो होती है यहाँ पर मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ कि जो कंकाल पेशी होती हैं ये दोनों तरफ हड्डियों से जुड़ी होती हैं, लेकिन जो जीभ होती है ये एकमात्र ऐसी कंकाल पेशी है जो कि एक सिरे से ही हड्डी से जुड़ी हुई होती है। और फ्रेंड्स ये किस बोन से जुड़ी हुई होती है ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो फ्रेंड्स जो हायोड बोन होती है ये उससे जुड़ी हुई होती है। फ्रेंड्स यहाँ मैं आपको डायग्राम में दिखा देती हूँ, ये होती है हायोड बोन जो कि हमारे गले में स्थित होती है। और फ्रेंड्स जो जीभ होती है, जो कंकाल पेशी है, ये कहाँ से जुड़ी होती है? तो फ्रेंड्स ये हायोड बोन से जुड़ी हुई होती है जो कि गले में स्थित होती है।
फ्रेंड्स अगर बात करूं हायोड बोन की, तो फ्रेंड्स ये हायो हायोड जो बोन है ये भी शरीर की एकमात्र ऐसी हड्डी है जो कि किसी अन्य हड्डी से जुड़ी हुई नहीं होती है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और यहाँ पर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कौन सी वाहिकाएं साफ रक्त फेफड़ों से हृदय तक ले जाती हैं? तो फ्रेंड्स जो शुद्ध रक्त होता है तो ऐसी कौन सी वाहिकाएं हैं जो शुद्ध रक्त को फेफड़ों से हृदय तक ले जाती हैं? तो फ्रेंड्स ये होती हैं फुफ्फुस शिरा होती हैं। और फ्रेंड्स यही अगर मैं बात कर लूँ अशुद्ध रक्त की, तो फ्रेंड्स जो फुफ्फुस धमनी होती है उसमें अशुद्ध रक्त हृदय से फेफड़े तक लाया जाता है। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक वयस्क मनुष्य का पूरा पाचन तंत्र मुंह से गुदा तक कितने मीटर लंबा होता है? तो फ्रेंड्स अगर मैं मनुष्य शरीर के पूरे पाचन तंत्र की बात करूं तो फ्रेंड्स जो पूरे पाचन तंत्र की प्रक्रिया है ये हमारी आहार नाल में संपन्न होती है। और फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम रिलेट करें तो ये कह सकते हैं कि आहार नाल कितने मीटर लंबी होती है। फ्रेंड्स जो आहार नाल होती है ये लगभग नौ मीटर लंबी होती है। और फ्रेंड्स अगर आपसे फीट में पूछा जाए तो फ्रेंड्स बत्तीस फीट इसका आंसर हो जाएगा। और फ्रेंड्स अब बात हुई है यहाँ पर आहार नाल की, मनुष्य के पूरे पाचन तंत्र की, तो मैं उसको भी यहाँ पर एक्सप्लेन कर देती हूँ। तो फ्रेंड्स एक वयस्क मनुष्य का जो पूरा पाचन तंत्र होता है फ्रेंड्स मुंह से गुदा तक, तो फ्रेंड्स ये इसकी जो लंबाई होती है ये लगभग नौ मीटर होती है। और फ्रेंड्स इसमें भी जो छोटी आंत होती है ये छः दशमलव पाँच मीटर का हिस्सा कवर करती है। और फ्रेंड्स जो बड़ी आंत होती है ये लगभग डेढ़ मीटर का, बाकी अन्य और बाकी जो अन्य है फ्रेंड्स ये लीवर और फ्रेंड्स ग्रसनी ग्रसिका और मुँह जो मुंह होता है इसके द्वारा फ्रेंड्स ये कवर किया जाता है। और फ्रेंड्स मैं यहाँ पर आपको बता देती हूँ कि जो लीवर और गॉल ब्लैडर होता है फ्रेंड्स, और इसके अलावा फ्रेंड्स ये जो पेनक्रियाज होता है, तो फ्रेंड्स ये हमारी सहायक पाचक ग्रंथियाँ होती हैं। हिंदी में मैं बता देती हूँ यकृत, पित्ताशय और फ्रेंड्स जो अग्नाशय होती है ये हमारी सहायक पाचक ग्रंथियाँ होती हैं। फ्रेंड्स ये पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं होती है, लेकिन ये हमारे शरीर में जो पाचन की प्रक्रिया है उसमें मुख्य भूमिका निभाती है। बहुत से ऐसे एंजाइम को रिलीज करती हैं जो कि हमारे भोजन के पाचन में सहायता करते हैं। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मांसपेशियों को हड्डी से जोड़ने वाले ऊतक क्या कहलाते हैं? तो फ्रेंड्स मांसपेशियों को हड्डी से जोड़ने वाले जो ऊतक होते हैं इन्हें हम कहते हैं टेंडन। अब फ्रेंड्स बात हो हो रही है टेंडन की, तो मैं इसका हिंदी नाम भी बता देती हूँ, कंफ्यूज करने के लिए दे दिया जाता है। तो फ्रेंड्स इसे हिंदी में कहा जाता है कंडरा। और फ्रेंड्स ये जो टेंडन होता है ये मांसपेशियों यानी मसल्स को बोन से कनेक्ट करता है। और फ्रेंड्स इसके अलावा मैं बता देती हूँ लिगामेंट भी एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसका जो हिंदी नाम होता है ये होता है स्नायु बंधन। और फ्रेंड्स ये हड्डियों को हड्डियों से कनेक्ट करता है। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है हड्डियों को हड्डियों से कनेक्ट जो करते हैं उन्हें क्या कहते हैं, तो फ्रेंड्स उन्हें हम कहते हैं लिगामेंट। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में रक्त परिभ्रमण में कितना समय लगता है? तो फ्रेंड्स ब्लड की एक पूरी साइकिल होने में कितना समय लगता है? तो फ्रेंड्स तेईस सेकंड का समय लगता है। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा तेईस सेकेंड।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मानव शरीर में भोजन का रक्त द्वारा अवशोषण कहाँ सर्वाधिक होता है? तो फ्रेंड्स मानव शरीर में भोजन का रक्त द्वारा जो सर्वाधिक अवशोषण है ये कहाँ पर होता है? तो ये छोटी आंत में, स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, पित्त यानी बाइल जिसे हम कहते हैं ये स्रावित होता है। तो फ्रेंड्स जो बाइल है ये कहाँ से स्रावित होता है फ्रेंड्स? तो ये यकृत द्वारा स्रावित होता है। और फ्रेंड्स यकृत द्वारा ये स्रावित होता है। और फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं कि ये कहाँ एकत्रित होता है तो फ्रेंड्स ये कहाँ पर पित्ताशय में जाकर जमा हो जाता है। कहाँ पर फ्रेंड्स? पित्ताशय में जाकर जमा हो जाता है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, आप याद रखिएगा। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रक्त का थक्का जमने में सहायक प्रोटीन कौन सा है? तो फ्रेंड्स रक्त का थक्का जमने के लिए जो सहायक प्रोटीन है फ्रेंड्स ये होते हैं प्रोथ्रोम्बिन और फ्रेंड्स फाइब्रिनोजन। और फ्रेंड्स अगर मैं विटामिन की बात करूं तो फ्रेंड्स जो विटामिन के होता है इसकी सहायता से फाइब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन जो विटामिन प्रोटीन होते हैं इनका निर्माण यकृत में होता है। और फ्रेंड्स ये ही जो प्रोटीन होते हैं ये रक्त का थक्का जमने में सहायता करते हैं फ्रेंड्स। और विटामिन जो के होता है ये रक्त का थक्का बनाने में एक सहायक प्रोटीन होता है। और सामान्यतः रक्त का जो थक्का है ये लगभग दो से पाँच मिनट में बन जाता है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मानव रक्त में कितने समूह होते हैं? तो फ्रेंड्स जो ब्लड ग्रुप होता है इसमें कितने समूह होते हैं? तो इसमें चार समूह होते हैं। और चार समूह कौन कौन से होते हैं तो मैं आपको बता देती हूँ, ए, बी, ए बी और ओ। फ्रेंड्स ये चार ब्लड ग्रुप होते हैं। फ्रेंड्स इनकी मैं आपको विशेषता भी बता देती हूँ। तो फ्रेंड्स जो ब्लड ग्रुप ए हो ए ग्रुप होता है तो फ्रेंड्स इसमें एंटीबॉडी भी एंटीबॉडी बी टाइप की पाई जाती है। और फ्रेंड्स अगर एंटीजन की बात करूं तो इसमें ए एंटीजन पाया जाता है। और ब्लड ग्रुप बी की बात करूं तो फ्रेंड्स इसमें एंटीबॉडी होती है ये ए टाइप की पाई जाती है और जो एंटीजन होते हैं ये बी पाए जाते हैं फ्रेंड्स। और बात करती हूँ अगर ए बी ब्लड ग्रुप की तो फ्रेंड्स इसमें किसी भी प्रकार की एंटीबॉडीज नहीं पाई जाती हैं। और फ्रेंड्स जो एंटीजन होते हैं फ्रेंड्स ये ए और बी दोनों टाइप के पाए जाते हैं फ्रेंड्स। इसीलिए जो ब्लड ग्रुप ए बी होता है फ्रेंड्स ये सर्वग्राही होता है क्योंकि इसमें किसी भी टाइप के एंटीबॉडीज नहीं पाई जाती हैं, इसीलिए ये किसी को ब्लड दे नहीं सकता है, ये सिर्फ सर्वग्राही होता है, ये सबसे ब्लड ले सकता है। नेक्स्ट अगर मैं बात करती हूँ ब्लड ग्रुप ओ की तो फ्रेंड्स इसमें एंटीजन जो है ये किसी भी प्रकार के नहीं पाए जाते हैं और जो एंटीज एंटीबॉडीज होती हैं फ्रेंड्स तो ये ए टाइप की एंटीबॉडी भी पाई जाती हैं और फ्रेंड बी टाइप की एंटीबॉडीज भी इसमें पाई जाती हैं। तो फ्रेंड्स जो ब्लड ग्रुप ओ होता है ये सर्वदाता होता है क्योंकि इसमें दोनों टाइप की एंटीबॉडीज पाई जाती हैं फ्रेंड्स, तो ये किसी को भी ब्लड दे सकता है। चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और हमारा क्वेश्चन है, श्वेत रक्त कणिकाओं का प्रमुख कार्य क्या होता है? तो फ्रेंड्स जो व्हाइट ब्लड सेल्स होती हैं या इन्हें हम व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स भी कहते हैं, तो फ्रेंड्स इनका जो मुख्य कार्य होता है तो फ्रेंड्स हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता जो होती है इसको पैदा करना व्हाइट ब्लड सेल्स का मुख्य कार्य होता है। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा रोग प्रतिरोधक क्षमता को पैदा करना। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
फ्रेंड्स। और ये जो वाइट ब्लड सेल्स होती हैं ये हमारे शरीर को रोगों से संक्रमित होने से भी बचाती हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, लाल रक्त कणिकाओं का प्रमुख कार्य क्या होता है? तो फ्रेंड्स जो लाल रक्त कणिकाएं होती हैं, रेड ब्लड सेल्स होती हैं, इनका जो मुख्य कार्य होता है फ्रेंड्स ये शरीर की हर कोशिका में ऑक्सीजन को पहुंचाती हैं और फ्रेंड्स कार्बन डाइऑक्साइड यानी जो सी ओ टू होती है इसको बाहर करती हैं। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा शरीर की हर कोशिका में ऑक्सीजन को पहचान पहुंचाना और कोशिका से सी ओ टू को बाहर करना। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वह कौन सा तत्व है जो इनेमल को कठोर बनाता है? तो फ्रेंड्स बात उठती है कि इनेमल होता क्या है। तो जो इनेमल होता है फ्रेंड्स ये हमारे दांतों की सबसे बाहरी परत होती है जिसे हम इनेमल कहते हैं। और फ्रेंड्स जो एनेमल होता है ये हमारे शरीर का सबसे कठोर हिस्सा होता है। फ्रेंड्स I am P लगा लीजिए, स्टार पॉइंट लगा के इस पॉइंट को आप नोट डाउन कर लीजिए। फ्रेंड्स यह जो एनेमल होता है ये हमारे शरीर का सबसे कठोर भाग होता है। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है फ्रेंड्स। और ये जो एनेमल होता है ऐसा कौन सा पदार्थ है, ऐसा कौन सा तत्व है जो इसको कठोर बनाता है? तो फ्रेंड्स जो फ्लोरीन होता है एनेमल को कठोर बनाने में सहायता करता है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, शरीर में सबसे ज्यादा ऊर्जा संचय किस पदार्थ के रूप में होती है? तो फ्रेंड्स हमारे शरीर में सबसे ज्यादा जो ऊर्जा संचय है ये वसा के रूप में होता है। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा वसा। और फ्रेंड्स एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो वसा होता है एक ग्राम वसा के टूटने पर कितने कैलोरी हमें ऊर्जा मिलती है? तो एक ग्राम वसा के टूटने पर हमें नाइन पॉइंट वन कैलोरी ऊर्जा मिलती है। और फ्रेंड्स जो प्रोटीन होता है ये इससे भी हमें ऊर्जा मिलती है। और फ्रेंड्स एक ग्राम प्रोटीन के टूटने पर हमें चार पॉइंट दो कैलोरी ऊर्जा मिलती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कौन सा अंग रोगाणुओं का विनाश करता है तथा शरीर का पुलिस रक्षक कहलाता है? तो फ्रेंड्स ऐसा कौन सा अंग है हमारे शरीर का जो रोगाणुओं का विनाश करता है और शरीर का पुलिस रक्षक कहलाता है? तो ये होता है हमारा यकृत यानी कि लीवर। और फ्रेंड्स ऐसा क्यों होता है? तो फ्रेंड्स जो जो यकृत होता है इसमें फोकर सेल्स पाई जाती है। फ्रेंड्स कौन सी कोफर सेल्स पाई जाती हैं जो रोगाणुओं को नष्ट करती हैं और जो यकृत है ये हमारे शरीर का पुलिस रक्षक कहलाता है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और नेक्स्ट एंड लास्ट हमारा क्वेश्चन है, गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम्स पर जीनों की उपस्थिति किस क्रम में होती है? तो फ्रेंड्स जो गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम्स होते हैं इन पर इन पर जो जीन की उपस्थिति होती है फ्रेंड्स ये रेखाकार संरचना में होती है। हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा रेखाकार। नेक्स्ट एंड लास्ट हमारा चैलेंजिंग क्वेश्चन है आप सभी के लिए, जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है कमेंट करके। इसके मैंने आप इसके मैंने आपके लिए ऑप्शन भी प्रोवाइड किए हैं ताकि आपको आंसर देने में बहुत ही सरलता हो। फ्रेंड्स वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों भाई बहनों के साथ। व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक पर आपके जितने भी एजुकेशन से रिलेटेड ग्रुप हैं उन सभी में आप इसको शेयर करें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारे आने वाले वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें।
फ्रेंड्स, आप मोर वीडियोस के लिए हमारी प्लेलिस्ट को भी विजिट कर सकते हैं। Thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।